नमस्कार दोस्तों, आज के दिन बहुत ही दुख भरा है। Legendary film actor Dilip Kumar साहब की आज निधन हो चुके हैं। उनकी उम्र 98 ईयर हो चुके थे और आज के दिन उन्होंने अपनी आखिरी सांस लिए हैं। Dilip Kumar साहब के साथ Shah Rukh Khan की बॉन्डिंग बहुत ही अच्छे थे। Shah Rukh Khan की दिल की बहुत करीब थे Dilip Kumar साहब और बॉलीवुड में Dilip Kumar साहब को Shah Rukh Khan अपनी पिताजी की तरह रिस्पेक्ट करते थे। ऐसे में Shah Rukh Khan की भी एक बहुत बड़ा लॉस आज हो चुके हैं और इसीलिए इस दुख भरे दिन में Shah Rukh Khan उनकी फैमिली के साथ खड़े हैं। बिना किसी ट्वीट से Shah Rukh Khan ने देरी ना करके सीधा Dilip Kumar साहब की रेसिडेंस पहुंच चुके। आप मेरे पिक में देख सकते हैं किंग खान को स्पॉट किए गए हैं। साथ ही साथ इस पिक में देखिए किंग खान किस तरीके से सायरा बानो के साथ वक्त बिता रहे हैं। सायरा बानो Dilip Kumar साहब की पत्नी है। Shah Rukh Khan के साथ उनकी फैमिली के साथ बहुत ही अच्छे बॉन्डिंग रहे Dilip Kumar साहब की। तो आज के इस दुख भरे दिन में Shah Rukh Khan ने अपनी फिल्म पठान की शूटिंग को बंद करके सीधा पहले Dilip Kumar साहब की घर में जाना पसंद किया। शाहरुख सर ने अभी तक ट्वीट भी नहीं की है और इसकी वजह है कि शाहरुख सर किसी भी काम में अपने टाइम ज़ाया नहीं करना चाहते। इस दुख भरे समय में वो Dilip Kumar साहब की फैमिली के साथ बिताना चाहते हैं। और ऐसे में आप सबको बता दूं कि Dilip Kumar साहब भी Shah Rukh Khan को अपनी बेटा की तरह मानते थे। Shah Rukh Khan को बहुत बार अपनी शो में प्रशंसा कर चुके हैं। तो ऐसे में किंग खान पहुंच चुके हैं Dilip Kumar साहब की रेसिडेंस पे और यूसुफ खान की पत्नी सायरा बानो के साथ वक्त बिताए हैं। आप बताइए आप कितने ज़्यादा दुख हैं आज के दिन पे लेजेंडरी एक्टर Dilip Kumar के निधन पर। कमेंट सेक्शन में आपकी रिएक्शन बताएं। साथ साथ वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब कीजिए।